नमस्कार, एक महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है और पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी से संबंधित महत्वपूर्ण खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही Instagram, Telegram, Facebook पर बने ग्रुप को भी ज्वाइन आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर एक नया इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए लाया हूँ। नया फार्मूला लागू हो चुका है। तो रायपुर के तीन कॉलेज में ग्रेजुएशन की पढ़ाई अब वार्षिक ना होकर सेमेस्टर के फार्मूले से होगी। साल में दो बार उनकी परीक्षा होगी। तो देखिए, जानेंगे वो कौन से तीन कॉलेज हैं और क्या है यह ग्रेजुएशन की पढ़ाई को सेमेस्टर करने का फार्मूला, इसके बारे में हम पूरी जानकारी आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे Whatsapp Group को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आज के जो वीडियो के जो इन्फॉर्मेशन है वो सभी को आप सभी तक शेयर उस ग्रुप के माध्यम से किया जाएगा। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि नया फार्मूला लागू कर दिया गया है। रायपुर के तीन कॉलेजों में ग्रेजुएशन की पढ़ाई को सेमेस्टर के फार्मूला से की जाएगी। साल में दो बार उनकी परीक्षा होगी सेमेस्टर वाइज। तो ये कौन से कॉलेज हैं? तो Chhattisgarh college, degree girls college और साइंस कॉलेज, इन तीनों ऑटोनॉमस कॉलेज में इस सत्र से यानी इसी 2022-23 से ही ये पैटर्न चालू होगा। तो देख सकते हैं आप, तीनों कॉलेज का नाम यहाँ पर दिया हुआ है। ग्रेजुएशन की पढ़ाई सेमेस्टर के हिसाब से होगी। इसका अर्थ है कि कुछ दिन के सेमेस्टर ब्रेक को छोड़कर साल भर पढ़ाई होगी। यही नहीं, छात्रों को साल में दो बार परीक्षा देनी होगी। राज्य के ऑटोनॉमस कॉलेजों में इसी सत्र से नया फार्मूला लागू किया जाएगा। इसके लिए तैयारी की जा रही है और बीए, बीकॉम, बीएससी जैसे कोर्स के लिए यह तैयारी की जा चुकी है। तो अर्थात आप समझिए, यहाँ पर वार्षिक परीक्षा होती थी तो वहाँ पर जनवरी फरवरी तक का लगता था और उसके बाद वहाँ पर एग्ज़ाम जब आ जाता था तो उससे पहले क्लासेस ऑफ कर दी जाती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। पूरे बारह माह जैसे सेमेस्टर वाले कोर्स वाले कॉलेज जाते हैं उसी प्रकार आपको जाना होगा, पढ़ाई होगी, वैसे ही पढ़ाई करके आपको छः छः महीना में दो बार एग्ज़ाम दिलाना होगा। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि देखिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है राजधानी के साइंस कॉलेज, छत्तीसगढ़ कॉलेज और डिग्री गर्ल्स कॉलेज कालीबाड़ी में ग्रेजुएशन की पढ़ाई सेमेस्टर फार्मूले से होने वाली है। और जब छात्र आप सब प्रवेश लेंगे तो उन्हें पहले से पता होगा कि इस बार किस फार्मूले से पढ़ाई होगी। इसके लिए यहाँ पर वेबसाइट में इस डिटेल को डाल दिया जाएगा। 15 जुलाई तक आपका कोर्स तैयार करके रख दिया जाएगा, आप उसको देख सकते हैं आपके अपने कॉलेज के वेबसाइट पर।
यहाँ पर आपको राज्य के दो कॉलेज हैं जो ग्रेजुएशन की पढ़ाई ऑटोनॉमस से है। दोनों कॉलेज बिलासपुर में है। इन्हें छोड़कर उच्च शिक्षा से जुड़े करीब 400 से अधिक कॉलेजों में बीए, बीकॉम, बीएससी जैसे कोर्स की पढ़ाई एनुअल पैटर्न में है। अब प्रदेश आठ ऑटोनॉमस कॉलेज है, ठीक है। अफसरों का कहना है कि ऑटोनॉमस कॉलेज में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में सेमेस्टर और चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम लागू करने की तैयारी की जा रही है। चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के बारे में हमने पहले ही बात कर चुका है वीडियो में। अभी बात कर रहे हैं हम ग्रेजुएशन में सेमेस्टर की, तो वो भी आने वाला है। यहाँ पर देख पा रहे हैं और लिखा हुआ है, यानी पूरा कोर्स साल में अनुसार बटा है। साल में एक बार वार्षिक परीक्षा होती थी पहले, लेकिन अब छः छः महीने में कोर्स को बांट दिया जाएगा। दो बार परीक्षा होगी। ग्रेजुएशन व पीजी का कोर्स एक साथ मिलाकर चार साल करने की तैयारी भी की जा रही है। अभी ग्रेजुएशन तीन साल और दो साल की पीजी है, यानी बारहवीं के बाद पीजी करने में पाँच साल लगते हैं, लेकिन नए कोर्स अगर आ गया तो बारहवीं के बाद आप चार साल में ही पीजी पूरा कर लेंगे। यह फार्मूला भी नए सत्र से लागू करने की तैयारी हो रही है। अर्थात इस वर्ष तो आप सभी को पुरानी शिक्षा पद्धति के अनुसार शिक्षा प्रदान की जाएगी। अभी तक कुछ साल पहले तक राज्य में 11 ऑटोनोमस यानी स्वशासी कॉलेज थे, लेकिन तीन कॉलेज के पास से ऑटोनोमस का दर्जा अभी हटा दिया गया है। तो आप जान पा रहे होंगे अभी आठ ऑटोनोमस कॉलेज यहाँ पर है, इसका नाम यहाँ नीचे दिया हुआ है, आप इसे पढ़ सकते हैं। ग्रुप में भी मैं इसे सेंड करूंगा, आप देख पाएंगे। सेमेस्टर लागू करने में चुनौतियां हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी से परेशानी होगी। रविशंकर विश्वविद्यालय व अन्य राजकीय विश्वविद्यालय में पीजी में नियमित छात्रों की पढ़ाई पहले से सेमेस्टर फॉर्मूले से होती है, आप सभी को जानकारी है। विश्वविद्यालय अध्ययनशाला में चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम लागू हो गया है। जानकारों का कहना है सेमेस्टर साल भर के पूरे कोर्स को दो बार में बांट देता है, छात्रों के लिए अच्छा है, लेकिन चुनौतियां भी काफ़ी है। इंफ्रास्ट्रक्चर से कमी परेशानी बढ़ा सकती है, खासकर गर्मी के दिनों में जहां संसाधनों की कमी है। फर्स्ट ईयर से शुरू होगा ये। शासन के निर्देश के अनुसार ऑटोनॉमस कॉलेज में ग्रेजुएशन की पढ़ाई सेमेस्टर के अनुसार होगी। पायलट प्रोजेक्ट के रूप में ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर से शुरू हो रहा है, सेमेस्टर के अनुसार कोर्स तैयार किए जा रहे हैं। ये है छत्तीसगढ़ कॉलेज अमिताभ बनर्जी जी का प्राचार्य का। साथ ही सेमेस्टर के अनुसार अगस्त से कक्षाएं जो यहाँ पर होने वाली है, दुर्ग स्नातकोत्तर महाविद्यालय का है। ऑटोनॉमस कॉलेजों में ग्रेजुएशन स्तर पर सेमेस्टर प्रणाली लागू की जा रही है, शासन से निर्देश मिल चुके हैं। तो ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर के कक्षाएं अगस्त से शुरू हो जाएगी। तो कहने का अर्थ ये है कि अब यहाँ पर सुर्खियां में आ रहे हैं कि नई शिक्षा नीति जो है वो धीरे धीरे लागू की जा रही है। तो अगले सत्र में नई शिक्षा नीति पूरी तरह से लागू कर दी जाएगी, जिसकी शुरुआत अभी से की जा रही है। तो फिलहाल अभी इस बार पुराने शिक्षा पद्धति से आप सभी को पढ़ाई करनी होगी। अगले साल से नया होगा, चार साल का पीजी कोर्स हो जाएगा, जबकि पाँच साल अभी लगता है। तो दोस्तों नया फार्मूला लागू हो गया है। वीडियो अच्छा लगे तो सभी तक शेयर जरूर करें और ये महत्वपूर्ण वीडियो है जिसको आप सभी को जानकारी लेना काफ़ी आवश्यक है। तब तक के लिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए बने रहेगा हमारे साथ।
धन्यवाद। Lakshansh coaching classes.